नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का मोटो ब्लॉग प्लस ब्लॉग हम चल रहे हैं चित्रकूट, वहाँ का आप लोग देखने वाले हो। आज है दिवाली का दिन और आज हम लोगों ने प्लान किया कि चलो चित्रकूट घूम के आते हैं। हमारे साथ शुभम भी है, शुभम पांडे और मैं साथ में, दोनों लोग बाइक से जा रहे हैं, जैसा कि आप देख ही रहे हो। क्रॉसिंग हम लोग पार कर रहे हैं और यहाँ से सीधे चित्रकूट ही जाएंगे। चित्रकूट अभी तकरीबन यहाँ से सौ किलोमीटर के प्लस है या एक सौ बीस किलोमीटर बचा हुआ है जहाँ पे हम हैं इस टाइम पे। तो मॉर्निंग में डब कर रहे हैं भाई वीडियो को, इसलिए जगह का नाम नहीं लेते हैं। <laughs> तो वॉइस डब करना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि बाहर की नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ जाती है। और अभी आ चुके हैं हम पेट्रोल पंप पर। तकरीबन दो खूंटी यानी कि दो पॉइंट हमारे बाइक में तेल है, मगर टंकी करवानी है फुल भाई, क्योंकि घुमाई होने वाली है एकदम चपक के। तकरीबन नौ बज रहे हैं, साढ़े नौ या दस का टाइम हो रहा है। तो हो सकेगा तो पूरा हो सक शाम तक में रिटर्न आ जाएंगे, बाकी देखते हैं क्या होता है। प्लान तो यही है कि शाम तक में रिटर्न आ जाएंगे क्योंकि दिवाली का दिन है, तो घर पे भी मस्ती मजाक और पटाखे फोड़ना, तरह तरह की चीज़ें होने वाली हैं। तो हज़ार रुपये का पेट्रोल डलवाते हैं, देखते हैं आता है कि नहीं आता है। वैसे आएगा नहीं बाइक में हज़ार रुपये का तेल, क्योंकि ऑलरेडी दो पॉइंट उसमें शो कर रहा था तेल और था। तो देखते हैं कितने का तेल आता है इसमें। बाकी भाई मज़ा आ गया, कमेंट करके बताइएगा कि चित्रकूट आप लोग कब गए थे, और चित्रकूट अगर इस बार भी गए थे तो बताइएगा कैसा लगा वहाँ पे जाकर। क्योंकि मैंने सुना यार, मैं दिवाली पे कभी नहीं गया हूँ चित्रकूट, वैसे तो गया हूँ, मैंने वहाँ का ब्लॉग भी डाला है, आप देख सकते हो जाके। पर दिवाली के टाइम पे कभी नहीं गया हूँ, तो इसलिए मुझे आइडिया नहीं है कि वहाँ पर दिवाली पर नज़ारा कैसा होता है। और टंकी ऑलमोस्ट फुल हो चुकी है भाई, देख सकते हो आप। टंकी फुल रहती है तो फिर बाइक लेके घूमने का मज़ा ही कुछ और होता है, क्योंकि भाई तेल का टेंशन नहीं रहता कहीं भी जा रहे हो। <laughs> और पूरा चित्रकूट घूमने निकले हो तो होना भी चाहिए फुल। वैसे तो और घूमेंगे तो और फुल करवा लेंगे, मगर यही है कि अभी तो फ़िलहाल जितना है हो जाएगा इतने में, क्योंकि चित्रकूट घर से तकरीबन डेढ़ सौ किलोमीटर पड़ता है और आना जाना मिला के तीन सौ किलोमीटर हो गया, तो तीन सौ किलोमीटर के लिए तो हो जाएगा इतने में, बाकी कम पड़ेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। और अभी हम लोग पहुंच चुके हैं मऊ, और यहाँ पर हम दोनों भाई खा रहे हैं यहाँ पर छोला समोसा, और हमने साथ में रबड़ी भी ले रखा है। और ये दुकान काफ़ी फेमस दुकान है भाई यहाँ की, मिश्रा स्वीट हाउस मऊ में। रबड़ी भाई मुझे बहुत ज़्यादा ही पसंद आती है, इसलिए मैंने वो भी ले रखा है। और मिश्रा जी के यहाँ देख सकते हैं कितनी भीड़ रहती है भाई। समोसा यहाँ का बहुत ही फेमस है, समोसे मिठाई सब कुछ फेमस है। लगता है भंडारा चल रहा है, इतना लोग आते हैं भाई इनकी दुकान में, बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। आप कभी भी आओगे ना तो भीड़ ही दिखेगी। और अगल बगल की सारी दुकानों में कोई नहीं जाता, मुझे लग रहा है सब दुकानें पे यहीं आते हैं इनके ही। तो अब भाई शुभम चलाएगा बाइक, मैं इतनी देर से बाइक मैं ही चला रहा था, तकरीबन पचास साठ किलोमीटर बाइक मैंने चलाया, अब शुभम चलाएगा।
क्योंकि भाई बैठने के में भी अलग मज़ा आता है, तो बैठ के थोड़ी देर इंजॉय करते हैं। और अभी हम लोग पहुंच चुके हैं चित्रकूट। आप देख सकते हैं धनुष चौराहा है ये, जो कि काफ़ी फेमस चौराहा है। और यार दूर से ही लोग देख के पहचान जाते हैं कोई ब्लॉगर जा रहा है, क्योंकि हमारे पूरे सेटअप लगा रहता है बाइक में, हेलमेट में भी, तो उससे मालूम चल जाता है। और यहाँ पर पहुँच चुके हैं भाई एसडीएम साहब बैठे हुए हैं, अंदर एंट्री नहीं है, यानी कि बाइक लेके नहीं जा सकते, मगर अब क्या है कि प्रयागराज से आए तो बाइक लेके ही जाना है, तो परमिशन ले चुके हैं अभी यहाँ पर हम, उन्होंने अलाउ कर दिया है, बताया भाई यहाँ का पूरा वीडियोज़ बनाना है हमें, तो उन्होंने अलाउ कर दिया है। बस उन्होंने बोला है कि भाई थोड़ा सा हिसाब से जाइएगा। देखिए एसडीएम साहब आदेश दे रहे हैं अपने जो उनसे जूनियर हैं उन लोगों को। और आप अंदर देख पाओगे कि अंदर बाइक ले जाना भाई अलाउ नहीं है। विभाग वाले जो अंदर के लोग हैं बस वही अंदर हैं, बाकी वहाँ से तो कोई एंटर कर नहीं सकता, बाकी वहाँ से बाहर जा सकते हैं भले ही। तो हम लोग बिल्कुल किनारे पहुँच चुके हैं मंदाकिनी नदी के, जहाँ पर स्नान करते हैं राम घाट। बाइक यहीं पर खड़ी कर दी है जैसा कि आप देख सकते हो, और वहाँ पर भी सिपाही तैनात हैं ताकि घाट पर कोई बाइक न ले जा सके। अब इतना दूर यार आ चुके हैं तो कोई दिक्कत भी नहीं, अंदर वैसे भी नहीं जाना है। आठ नौ किलोमीटर चलवा दे रहे थे भाई, तो इसीलिए फिर मुझे बाइक लेकर यहाँ तक आना पड़ा परमिशन लेके। अब ये लोग भी पूछ रहे थे अंदर कैसे आ गए यार, तो मैं बता रहा हूँ वही कि भाई परमिशन है हम लोग को। और shubham का सेटअप आप देख सकते हो, अगर किसी किसी वीडियो में दिखेगा तो थोड़ा बहुत क्लिप में। मैं बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो बन गया था यार, मैंने पूरा यूज़ नहीं किया है। और छोटा सा ब्लॉग रहता है तो मोस्टली आप लोग देखते भी हो, बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो समस्या भी होती है देखने में भी। टाइम इतना कहाँ है किसके पास कि मेरा ही ब्लॉग देखते बैठे रहेगा। अब यही है कि चित्रकूट के नाम पे आप लोग देख लो, यहाँ पे देख सकते हैं कितने लोग आए हैं स्नान करने के लिए। और पैदल चल चल के भाई लोगों की हालत बिगड़ जाती है, इसलिए थक गए हैं लोग एकदम से। और यहाँ घाट पर भी पुलिस बल तैनात है जैसा कि आप देख सकते हैं, ताकि कोई असुविधा ना होने पाए, तो ये बहुत सही रहता है, ज़रूरी भी है। और मंदाकिनी नदी का किनारा आप देख सकते हो, कभी प्रभु श्री राम यहाँ पर विराजमान हुए होंगे, बहुत ही पवित्र स्थान माना जाता है ये। और यहीं पर तुलसी बाबा की एक मूर्ति भी रखी हुई है, तो बहुत ही उत्तम स्थान है। वहाँ भी चल के मैं आपको दिखाता हूँ। पूरा किनारा ही है मंदाकिनी नदी का, यहाँ पर राम घाट के नाम से इसको जानते हैं। चित्रकूट के घाट पर भई संतन की भीड़, श्री तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देत रघुबीर। ये वही जगह है जहाँ पर बाबा तुलसीदास चंदन घिसा करते थे और प्रभु श्री राम ने उनको दर्शन दिया था। ये वही स्थान है, आप देख सकते हैं लोग यहाँ पर भी पूजा पाठ कर रहे हैं। और सामने एक माता जी की मंदिर भी है काफ़ी ऊंचाई पर, आप वो सामने देख सकते हो।
एक बोर्ड भी लगा हुआ है और बाकी किनारे पर जस्ट बाबा तुलसीदास विराजमान है। यहाँ का जल काफ़ी स्वच्छ है और दिए बहुत बिक रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि आज के दिन, दीपावली के दिन यहाँ पर दीपदान से बहुत ही पुण्य मिलता है, तो इसलिए काफ़ी दूर दूर से लोग यहाँ पर आते हैं। शुभम कुछ बोल रहा है भाई, म्यूट कर दिया मैंने वॉइस, इसलिए ऐसा ही दिखाई दे रहा होगा। अब हम पहुँच चुके हैं किनारे पर और स्नान करेंगे। ये मैं वीडियो में भी यही चीज़ बोल रहा हूँ और म्यूट इसलिए कर दिया क्योंकि बाहर की नॉइज़ कुछ ज़्यादा ही रिकॉर्ड हो गई थी जो कि नहीं होनी चाहिए थी, इस वजह से म्यूट करना पड़ा भाई वीडियोस को और मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ। तो ये भी आपको अच्छा ही लग रहा होगा, उम्मीद करते हैं। और किनारे आप देख सकते हैं, पक्के किनारे पूरे बनाए गए हैं। शुभम भी कैमरा लेके रेडी हो गया, मैं बोला चल मेरी फ़ोटो खींच दो भाई, क्योंकि मज़ा आता है भाई फ़ोटो खिंचवाने, ये यादें बनी रहती हैं। और लोगों ने इतना धूप बत्ती जला दी है यहाँ पे और फूल माला अर्पित कर दिया है नदी में कि ऐसा थोड़ा सा ऊपर ऊपर से हो गया। बाकी नदी का पानी बहुत ही स्वच्छ है, साफ़ सुथरा है, आप नीचे देख सकते हो। ऊपर ऊपर जो भी थोड़ा बहुत इधर हुआ है वही हुआ है, बाकी नीचे का सही है। और ये मोटो ब्लॉग प्लस ब्लॉग हो गया मेरा, तो आप लोग को थोड़ा सा ज़्यादा मज़ा आ सकता है भाई ब्लॉग में, क्योंकि दोनों चीज़ें हैं। अब नहा लेते हैं यार, ठंडा पानी तो है और पर नहाना ज़रूरी है, नहाने ही तो आए हैं। मारते हैं एक डुबुक्की, चलो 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 भाई नहाओ नहाओ। एक पीछे मेरे अंकल जी देख रहे हो, झाम से कूद गए भाई। मुझे तैरना नहीं आता है इसलिए थोड़ा सा ठंडा पानी है भाई पूरा। अब ठंडी का सीज़न आ गया तो भाई पानी ठंडा होने वाला है, कहीं भी आप नहाओगे। और हमारे यहाँ गंगा स्नान करने का भी महत्व होता है इधर माघ मेले में, तो बहुत ज़्यादा भीड़ आती है भाई। और ठंडा पानी उस टाइम भी बहुत ज़्यादा ही रहता है, क्योंकि माघ का मेला, माघ का महीना बहुत ही ठंडी भरा होता है, जनवरी फरवरी का। तो आप लोग आइएगा, एंजॉय करिएगा। बाकी अब कैमरा को बंद करके नहा लेते हैं पहले अच्छे से, उसके बाद फिर ब्लॉग को कंटिन्यू करेंगे। तो अभी मैं नहा चुका हूँ और सुबह भी नहा लिया है। काफ़ी देर तक हम लोगों ने नहाया, फ़ोटो शूट किया, मज़ा आ गया भाई, एकदम दिमाग फ्रेश हो गया। bike चला के जो थकान लग गई थी, पूरा दिमाग फ्रेश हो चुका है। शुभम भी डायलॉग मार रहा है अपने जो कंधे पर रुमाल उमाल लिया है उसी से रिलेटेड। तो म्यूट कर दिया नहीं, मज़ा तो आता भाई। और ये अंकल को देख सकते हैं, चौड़ी आ रहे हैं एकदम। <laughs> अब हम लोग लगवाएंगे टीका, शुभम और मैं दोनों। और ये लड़के भाई बोल रहे थे मुझे ब्लॉग में डाल लो, तो भाई स्टोरी तैयार करनी पड़ी। ये लोग बहुत देर से नहा रहे हैं यार, निकल ही नहीं रहे हैं पानी से। इनको खूब मज़ा आ रहा है, अलग अलग पोज दे के फ़ोटोज़ खिंचवा रहे हैं, सीख रहे हैं उसी में तैरना, देख रहे हो। <laughs> और टीका यहाँ पे लगवा लिए, बोल रहे हैं भाई पचास रुपये सौ रुपये लेंगे हमके, भाई लगाइए <laughs> ले लीजिएगा जो लेना है। <laughs> मज़ा आ जाता है। और अभी हम आ चुके हैं रेस्टोरेंट में, यानी कि ढाबे पर। और यहाँ पर शाही पनीर और तंदूर की रोटियाँ हमने ऑर्डर करी थी, तो वो भी आ चुकी हैं। अब खाना शुरू करेंगे। मैंने सोचा थोड़ा सा ब्लॉग बना लेते हैं। और ये लोकेशन एक्चुअली में है गुप्त गोदावरी वाले रास्ते पे, हम गुप्त गोदावरी की तरफ ही आए हैं।
तो सती अनुसुईया हमें वहाँ भी गए हम लोग, काफ़ी जगह घूमे पूरा। और फाइनली अभी हम आ चुके हैं हनुमान धारा। वहाँ का सीन है जहाँ पे कि हनुमान जी की बड़ी भारी सी मूर्ति बनी हुई है। ब्लॉग को अब यहीं पर एंड करेंगे, आप लोग नज़ारा देख सकते हैं। और सामने वो है हनुमान धारा का मेन दृश्य, जो कि पहाड़ी पर है। रोपवे भी है वहाँ पे, जहाँ से कि आप रोपवे के सहारे से आप ऊपर चढ़ सकते हो, क्योंकि सीढ़ियाँ बहुत खड़ी हैं, सब लोग चढ़ नहीं पाते हैं। काफ़ी वृद्ध लोग तो नहीं चढ़ पाते, युवा एक बार चढ़ भी चढ़ते सकते हैं। तो भाई ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। शॉर्टकट में गए तो बहुत जगह पर, हर जगह का ब्लॉग डालेंगे तो बहुत ज़्यादा ही बड़ा हो जाता है। तो शॉर्टकट में आपको दिखा दिया। फाइनली मेरा मतलब यही था दिखाने का कि मैं चित्रकूट घूमने आया हूँ और चित्रकूट का थोड़ा बहुत नज़ारा आपने देख ही लिया किस तरीके का है दिवाली में। तो भाई मज़ा आ गया मुझे भी घूम के, और आपको भी उम्मीद करते हैं अच्छा लगा होगा ये व्लॉग, थोड़ा बहुत तो अच्छा लगा ही होगा। कमेंट करके बताइए कैसा लगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। बाकी हनुमान जी के एक बार और दर्शन कर लीजिए आप, इतने बड़े हनुमान जी हैं भाई। और ये रही हनुमान धारा का मेन दृश्य। सुबह फोटो खींचने में बिजी।